हेई फैमिली वेल्कम बैक टू अनदर वीडियो तो मैं आज आप सब के लिए एक बहुती यूसफुल रिसिपिल आया हूँ हर घर का सीन होता है कि यार इतना सारा खाना बज गया हम इसको क्या करेंगे अब यह वेस्ट हो जाएगा तो यह वीडियो देखने के बाद ना आप तो पहले हम यहां पर एक मिक्सी जार ले लेंगे इसमें हम दालेंगे दो कप चावल या फिर आपके पास जितना भी बचा हुआ खाना हो वो सब इसमें दाल लें और हमने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है थोड़े दानेदार पीस लें तो आप यह देख सकते हैं इ तोड़ा सा दानेदार ही पीस हैं इसको एकदम फाइन ना करें और इसको हम एक बाउल में ट्रैंसफर कर लेंगे इसमें हम एड़ करेंगे हाफ कप आलू यानि के पोटेटो ग्रेट करके दालने ऐसे उसके बाद जाएगा हाफ कप गाजर यानि की कैरेट इसको भी आला पाउडर फिर हम डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा नमक स्वाध अनुसार दालने आप और फाइनल इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा दनिया और इन सब को हम अच्छी तरह के से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे इंग्रिडियंस अच्छी से मिक्स हो जाएं सारे ingredients को अच्छी तरीके से mix कर लेने के बाद हम इसमें डालेंगे half cup soji soji डालने से इसका जो moisture है वो soji अब्सौब कर लेता है और साथ यसाथ crispiness भी आता है soji डालने से हम थोड़ा थोड़ा करके soji डालेंगे और इसको अच्छे से mix कर लेंगे अगर half cup soji दाल के भी यह थोड़ा सा गीला है ना मतलब moisture जाद आए तो आप और थोड़ा soji दाल सकते हैं इसमें इसी तरीके से सारे soji को हम दाल के अच्छे से mix कर लेंगे तो हमने इसको अच्छे से mix कर लिया है अब हम इसमें दालेंगे corn flour powder 2 टेबल स्पून corn flour दालने से इसमें एक अच्छा binding आजाता है और साथी साथ थोड़ा crispiness भी आता है तो हम इसमें दालेंगे 2 टेबल स्पून corn flour अब जाए तो 3 टेबल स्पून भी दाल सकते हैं और इसको अच्छे से mix कर लेंगे हम तो हमने इसको अच्छे से mix कर लिया है अब हम इसमें दालेंगे 2 टेबल स्पून दाही अब दाही को भी इस mixture के साथ अच्छी तरीके से mix कर लेंगे तो आप यह देख सकते हैं हमने इसको अच्छे से mix कर लिया है अब हम बावल को side पर रख देंगे अब हम एक tray ले लेंगे कोई साथ एक tray ले लें जिसके side पर ऐसा थोड़ा सा उच्छाई हो अगर आपके पास ऐसा tray नहीं है तो आप ऐसा round plate या कोई भी square plate कोई भी उसकर सकते हैं जो side में थोड़ी सी उच्छाई होने चाहिए इस तरगे से तो मेरे पास tray है तो मैं यही उस कर रहा हूं अब हम अपना mixture ले लेंगे जो हमने अभी बना के रखा था और अब हम इसको इस ट्रे में transfer कर लेंगे तो हमने सारा mixture को ट्रे में transfer कर लिया है अब हम एक spoon या spatula की मदद से ऐसे एकदम flat कर लेंगे इसको अच्छे से फैला लेंगे even level पे तो देखिए हमने इसको flat कर लिया अगर ज्यादा चिपके हैं तो हाथ में थोड़ा सा तेल लगा के इस पे अच्छे से तेल लगा के फिर flat करें अब हम इसको side पर रख देंगे तकलीबन एक से देड़ घंटे रख सेट होने के लिए तो एक घंटा हो चुका है अब देख सकते हैं ये थोड़ा सा set हो चुका है अब हम इसको pieces में cut कर लेंगे square shapes में तो आप ये देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से set हो चुका है अगर ये pieces बाहर निकालते हैं अगर हाथ में ज़्यादा chip के shape को विगड़े ना तो हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लें तो ये देख सकते हैं तवा थोड़ा गरम हो चुका है अब हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे मैंने टू टेबल स्पून तेल डाला है जैसे ही तेल थोड़ा सा गरम हो जाएं हम इसमें अपना rice bar डाल देंगे और इसको हम shallow fry कर लेंगे golden brown होने तक तो थोड़ी देर के बाद हम इसको पलट के देखेंगे तो आप यह देख सकते हैं यह एक साइड से golden brown हो चुका है हम इसी तरह दूसरे साइड को भी fry कर लेंगे तो आप यह देख सकते हैं यह दोनों साइड से अच्छे से fry हो चुका है अब हम इसको तवे से उठा के साइड पे प्लेट में रख देंगे टिशू पेपर दालके ताकि सारा तेल निथर जाए इसी तरीके से हम बाखी जो भी राइस बार्स बचाए साब को fry करके निकाल लेंगे डे यूगो हमारा crispy and delicious leftover rice bar is ready घर पे जरूर ट्राइ करें बच्चों को जरूर पसंद आएगा यह क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही बहतरीन होता है अगर वीडियो अच्छी लेगी हो तो लाइक करना मत बूलें साथी साथ दोस्तों को शायर कर दें अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें और साथी साथ बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिलें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार बबाई